मैं इंस्टाग्राम लाइव पे था, किसी ने पूछा गोयला इंडियन होटल्स दे रखा है, लॉन्ग टर्म investment अच्छी है खराब है? वेल आज ये वीडियो सर आपके लिए है कि मैं आपको पूरा क्रिटिकली फंडामेंटली एनालाइज करूंगा इंडियन होटल्स को। और अब आप बोलोगे मुझे क्या मतलब, मेरे पास इंडियन होटल है नहीं। आपको मतलब इसलिए होगा इस वीडियो से बिकॉज इस वीडियो में बताऊंगा रिसर्च करते कैसे है और क्या क्या सोर्सेज हैं टू डू रिसर्च। तो मजा बहुत आने वाला है। एंड में आप जरूर रखने वालों कि हर्ष मजे आ गए। अब यार आपको पता ही प्रथा क्या है, इंट्रो म्यूजिक करते हैं उसके बाद शुरू करते हैं। Hi guys, my name is Harsh Goela. I'm an investor, trainer and mentor in stock markets. और आज हम बात करने वाले हैं ऑफ इंडियन होटल्स। और इंडियन होटल्स तो चलो बहाना है, आज रियलिटी में बात ये करनी है कि एक आप fundamental analysis company का करो कैसे। जहां भी आप अटकते हो ना, मैं आपको बताऊंगा मेरे सोर्सेज क्या क्या हैं, सो दैट आपको कभी भी कोई इशू नहीं आएगा। तो एनालिसिस शुरू कैसे करते हैं, सबसे पहले आपको बताऊंगा अबाउट द कंपनी, फिर हम इंडस्ट्री जो इस स्पेसिफिक केस में होटल इंडस्ट्री उसके बारे में समझेंगे, फिर फाइनेंशियल्स ऑफ इंडियन होटल्स उसको समझेंगे, देन Future Outlook, उसके बाद should you consider buying it और नॉट, decision कैसे लेना है कि लॉन्ग टर्म investment रखे कि नहीं रखे। ठीक है, तो सबसे पहले शुरू करते हैं अबाउट द कंपनी। अब इंडियन होटल्स ताज होटल्स है बेसिकली, और अब हम सबको पता ही है क्या करती है, बट तभी भी ना एज ए इन्वेस्टर जानना बड़ा जरूरी है कि थोड़ा सा डिटेल। अब मैं ये नहीं बोलूँ कि एकदम डिटेल में घुस जाओ, कितने स्टाफ मेंबर्स, उनकी सैलरी कितनी है, वर्किंग कैसी है, इतनी जानने की जरूरत नहीं है। एज ए इन्वेस्टर हमें बिजनेस का आउटलुक होना बहुत जरूरी है। ठीक है, इसका आउटलुक देखते हैं। इनके अंडर क्या क्या आता है, hotels, resorts, jungle safaris, palaces, spas, in flight catering services, ये सब करते हैं। इंडियन होटल्स ना हमारे देश में 1899 से है, और सबसे पहला होटल जो मिस्टर जमशेदजी टाटा ने शुरू किया था, हम सबको इसकी स्टोरी पता है। सबसे पहला होटल था द ताज महल पैलेस जो मुंबई में था, जो 1903 में शुरू हुआ था। तो ये कंपनी ना इट्स नॉट ओनली हॉस्पिटैलिटी और होटल इंडस्ट्री में नहीं है, इस कंपनी का हमसे बहुत डीप अटैचमेंट है। एंड ऑफ कोर्स ये टाटा ग्रुप के अंडर आता है, तो बहुत स्ट्रॉन्ग और बहुत ही भरोसेमंद वाला नाम है ताज होटल्स। अब इनकी ब्रांड्स कौन कौन सी हैं? इनकी ब्रांड्स हैं Taj hotels, Selections, Vivanta, Ginger hotels, Amma stay and Trail, ये भी है। ठीक है, अब कुछ और इंटरेस्टिंग फैक्ट्स आपको बताऊं। इनके 34,000 एम्प्लॉयज हैं world wide, more than 12 countries available हैं एंड 200 होटल्स हैं वर्ल्ड वाइड। इनका मेजॉरिटी रेवेन्यू डोमेस्टिक मार्केट से आता है जो इंडिया है, और इंडिया में दे हैव 179 hotels over 26 states. अब क्वेश्चन आता है हर्ष, ये इन्फॉर्मेशन मिल कहां से रही है? तो आ जाओ। अब आपको जैसे मेरी स्क्रीन दिख रही है ना, सिंपल आप इंडियन होटल सर्च करो या सीधा वेबसाइट का डालो, यहाँ पे खोलो, जैसे मैंने आपको दिख रहा है ब्लू बिकॉज हम इसको खोल चुके हैं ऑलरेडी। ठीक है, सब दिख जाएगा आपको कंपनी की वेबसाइट से ही सब फैक्ट्स और डिटेल्स मिल जाएंगे और बहुत ब्रॉड व्यू। ठीक है, 10 plus countries, 100 plus location, 80 plus पास। आप ब्रांड्स में देखोगे बस स्क्रॉल पे ही आपको मिल जाएगा इनका ब्रांड्स क्या है, Vivanta, Ginger, Amma stay and Trails, खत्म। So whenever you want to study about a company ना, मुश्किल नहीं है, बस कंपनी की वेबसाइट में जाओ, 99% ऑफ द केसेस उन्होंने स्टार्टिंग में ही सब बता रखा होगा, और ज़्यादा से ज़्यादा हो तो अबाउट पढ़ लेना, आपको पूरा एक अच्छा आइडिया पड़ जाएगा कंपनी के बारे में, एंड जो हम investors के लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है। अब बात करते हैं Sector Analysis की। इस केस में होटल इंडस्ट्री को कैसे एनालाइज किया जाता है। ठीक है, अब अगर आप देखोगे फाइनेंशियल ईयर 21-22 में ना ये ईयर रहा है ऑफ ट्रैवल। बहुत लोग हैं जो रिवेंज ट्रैवल कर रहे हैं। आई एम श्योर आपके कितने दोस्त, कितने यार वार होंगे आपके आसपास या आप खुद जो छुट्टियों पे बाहर जा रहे हैं, राइट। बावजूद इसके कि इंटरनेशनल फ्लाइट्स में अभी भी काफ़ी रिस्ट्रिक्शंस हैं, बट उससे हमें फ़र्क नहीं पड़ा है। डोमेस्टिक ट्रैवल बहुत अच्छा रिस्पॉन्स दिया है, चाहे वो एक्सटेंडेड स्टेज पे हो, सोशल इवेंट्स लाइक वेडिंग्स पे हो, बिजनेस ट्रैवल पे हो, सब में बहुत ज़्यादा ग्रोथ देखने को मिली है। ये तो हो गई चलो क्वालिटेटिव बातें, अब क्वांटिटेटिव फैक्ट्स में उतरते हैं, ठीक है। फैक्ट्स की मैं बात करूं, कैलेंडर ईयर ऑफ 2021 जो ऑक्यूपेंसी रेट रहा है of hotels is of 43.5, which was great. In 2020 it was 32.0, जिससे बहुत ऊपर गया है। एंड 2020 का जो पीक कोविड टाइम था, मार्च 2020 टू दिसंबर 2020, उस समय होटल्स की ऑक्यूपेंसी क्या थी? 24.9%। सो क्लियरली अभी ना रिकवरी बहुत ज्यादा स्ट्रांग है इन द हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री। अब फिर से क्वेश्चन, ये इंफॉर्मेशन ढूंढ कहां से रहे हो? चलिए ये आपको बताते हैं। अब इसके बहुत सारे सोर्स हैं। एक सोर्स जो मैं काफी क्रेडिबल मानता हूं वो है I B E F dot org, ठीक है, आपको दिख रहा है I B E F dot org, ठीक। अब यहाँ पे आप वेबसाइट पे जाओगे, ये होम पेज खुल जाएगा। You will go on industry. Industry पे बहुत सारे ऑप्शन अवेलेबल हैं। अब मैं कैसे गए, हम गए टूरिज्म एंड हॉस्पिटैलिटी में, ठीक है। यहाँ पे आपको सारी डिटेल्स मिल जाएंगी, सारी की सारी, तो आपको सिंपल फॉर्मेट मिल जाएंगे और एक क्रेडिबल सोर्स भी है। और अगर आप यहाँ I tell you interesting fact, अब इधर जाओ और इसको इन्फोग्राफिक्स में क्लिक कर दो, और भी ईजी हो जाएगा, तो आपको और इंटरेस्टिंग फॉर्म में मिलेगा। सो, यार आपको रिसर्च करनी है ना, हर जगह से मिल सकती है। अगर आपको I B F dot org नहीं लग रहा तो बस आप गूगल करो hotel industry stats, this stats, Mint के आर्टिकल, बिजनेस लाइन के आर्टिकल्स, कितने सारे आर्टिकल्स आपको मिल जाएंगे जो अच्छी क्रेडिबल इंफॉर्मेशन देते हैं। बट इसमें सबसे जरूरी यही है कि आप उस सोर्स में जाओ जो क्रेडिबल हो। अब हम जाएंगे फाइनेंशियल्स पे, इनकी फाइनेंशियल रिपोर्ट्स पे, ठीक है। अब फाइनेंशियल रिपोर्ट्स जनरली अगर आप बहुत लॉन्ग टर्म investment के लिए देख रहे हो ना, आप एनुअल रिपोर्ट देखो, ठीक है, मतलब सिर्फ साल की फिगर्स देख लो, ठीक है। बट बिकॉज इस वीडियो में थोड़ा एक्स्ट्रा जाना चाह रहा हूँ, जैसे कि आपका जो डर है अंदर का मैं वो निकाल पाऊँ, इसलिए मैं क्वार्टरली भी देखूंगा और एनुअली भी देखूंगा और दोनों देखेंगे और ये भी बताऊंगा कहाँ से मिला, ठीक है। तो सबसे पहले देखते हैं इनके क्वार्टर रिजल्ट्स आ जाइए। अब जैसे आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, इनकी सेल्स मार्च 2020 के क्वार्टर पे और जून 2020 के क्वार्टर में कितना डिफरेंस आ गया, फ्रॉम 1063 टू 144। कोविड हिट कर गया ऑफकोर्स, बट सितंबर 2021 के क्वार्टर से इनकी सेल्स स्टार्टेड टू इंक्रीज। तो सेल्स चलो अच्छी है, मार्च 2022 में कम हुई है बट पॉजिटिव तो जा रहा है, रिकवरी तो है। अब अगर मैं जाऊंगा ओपीएम परसेंटेज, ओपीएम परसेंटेज क्या होता है? Operating profit margin percentage basis में। इसका मतलब अगर मैं बेच रहा हूं कुछ चीज 10 रुपए की तो उसमें कितना परसेंट मेरा प्रॉफिट है। शार्क टैंक में पूछना कितना परसेंट आपका मार्जिन है, वो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन हम यहां पता करेंगे इस कंपनी का कितना है। आइए अब जैसे आप देखते हैं कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन जून 2020 में नेगेटिव, सितंबर 20 नेगेटिव, दिसंबर 20 नेगेटिव, फिर मार्च 2021 जब हल्का सा कोविड खुला था इनका हुआ 12%, जून 2021 जब कोविड दोबारा पूरा स्ट्राइक किया था माइनस फोर्टी थ्री परसेंट, उसके बाद से रिकवरी है 10%, 29%, 19%। अपना एक बड़ा ही लॉजिकल क्वेश्चन है, जो आपको अभी तक सोच लेना चाहिए, एंड आई होप आपने सोचा हो, ठीक है। को क्वेश्चन ये है, हर्ष मुझे कैसे पता कितना ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन कम है ज्यादा है? ऑफ कोर्स, राइट। अब हर बिजनेस डिफरेंट होता है, हर बिजनेस के मार्जिन डिफरेंट होते हैं। अब जैसे if you take the business Zomato, तो उसमें मार्जिन डेफिनेटली बहुत कम है। If you take the business of jewellery, उसमें मार्जिन बहुत ज्यादा है। तो अब हमें थोड़ी पता है होटल इंडस्ट्री मार्जिन कितने हैं, क्योंकि अगर आप बिजनेस का इतना समझना चाह रहे हो बिजनेस कि आप उसके मार्जिन समझ जाओ, प्रॉफिटेबिलिटी मार्जिन समझ जाओ, तब तो देखो यार आपको और फॉरेंसिक ऑडिट करानी पड़ेगी केपीएमजी किसी बिग फोर को हायर करने के लिए। इसके लिए ना इजी टिप्स एंड हैक्स होते हैं, वो मैं आपको बताता हूँ, आ जाओ। अब आपको मेरी स्क्रीन दिख रही है, तो सबसे पहला ये डेटा मैं कहाँ से सोचता हूँ, स्क्रीनर डॉट इन। ये कोई स्पॉन्सर्ड वेबसाइट नहीं है, जो मैं जनरली यूज करता हूँ, मैं आपको वही बता रहा हूँ, ठीक है। ये किसी ने मुझे स्पॉन्सर नहीं किया। तो यहाँ पे आई गो here, मैं लिखता हूँ Indian Hotels, ठीक है, इंडियन, Indian Hotels आ गया, ठीक है जी। आइए, अब आपको पूरा इन्फॉर्मेशन मिल गया है, नीचे ग्राफ आप भी देख रहा है, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। अब मैं आऊंगा इनके क्वार्टर रिजल्ट्स, सेम चीज जो मैं आपको दिखा रहा था, ऑफ कोर्स वही होगी। अब how do you know profit margin कितना कम है ज्यादा है? सबसे इजी हैक, इधर आओ, compare it to its peers, उसके कंपटीशन से कंपेयर करो। क्या कंपटीशन जो है उसका सबसे टाइट कंपटीशन, उनका भी क्या सेम ही मार्जिन है, कम है ज्यादा है? कंपटीशन से कंपेयर करो, आपको क्लियरली आइडिया पड़ जाएगा, ठीक। और सिंपली स्क्रीन पे देखिए, यहाँ पे ऊपर पियर्स है, मैं पियर्स पे क्लिक करता हूँ, आ गया। इनका सबसे ऊपर कंपटीशन आता है E I H. E I H hotel में मैंने क्लिक कर दिया। ई आई एच क्या है दोस्त? ई आई एच है ओबरॉयस, मेदांता, ट्राइडेंट, ये सारी जो होटल इंडस्ट्रीज है, ई आई एच है, ये भी बहुत बड़ी है लग्जरी होटल्स में। हम्म, अब मैं जाऊंगा इनके क्वार्टर रिजल्ट्स में, ऊपर क्वार्टर दिख रहा है, क्लिक। अब इनका ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन देखते हैं, इनका है minus eight percent, twenty three percent, three percent, और जून में था माइनस वन ट्वेंटी फोर। अब Indian Hotels का देख रहा हूँ मैं, ऊपर टैप क्लिक कर रहा हूँ Indian Hotels का, या ये देखिए Indian Hotels आ गया ऊपर यहाँ पे, ठीक है। हम्म, इनका ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन कितना है? ट्वेल्व परसेंट, उनका माइनस में था, माइनस इनका सॉरी उनका माइनस वन ट्वेंटी फोर परसेंट था, यहाँ है माइनस फोर्टी थ्री परसेंट। फिर इनका सितंबर ट्वेंटी वन का था minus eight percent, Indian Hotels कितना है टेन परसेंट, इट्स बेटर। इनका कितना था दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी वन में ई आई एच का minus twenty sorry twenty three percent, इनका कितना है ट्वेंटी नाइन परसेंट, ठीक। अब इनका last quarter operating profit margin कितना था ऑफ ओबरॉयस थ्री परसेंट, ताज और Indian Hotels का है एटीन परसेंट। सिंपल हैक बताऊं, ऐसे ही बहुत सारे टिप्स और हैक्स, बहुत सारी चीजें, आपको बहुत कंफ्यूजन आ सकता है। एंड आई हाईली रिकमेंड, अगर आपने अभी तक नहीं लिया ना मेरा स्टॉक मार्केट मेंटरशिप प्रोग्राम, जहां पे यू टेक द प्रोग्राम और बस रिकॉर्डेड वीडियोस नहीं मिलेंगी, उसमें लाइव सेशंस भी होंगे और पूरी टीम ऑफ मेंटर्स है टू हेल्प यू। कुछ प्रॉब्लम है मेल करो, they going to help you out. कुछ प्रॉब्लम है डायरेक्टली मुझे मेल करो या फिर मेरे आदित्य के साथ कॉल शेड्यूल कराओ, पूरी डिस्कॉर्ड कम्युनिटी है। So if you are interested in the program, link उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। I highly recommend, if you are serious about it, you have to take it. Coming back to the topic, Simple tips and tricks, hacks, clear हो गया। हम्म, अब मैं दोबारा उसमें जा रहा हूं। अब इनका नेट प्रॉफिट देखते हैं। इनका नेट प्रॉफिट अगर आप देखोगे सितंबर 2021 में माइनस में था, minus one twenty one, which is very bad. March 2022 में 74, which is a positive sign. तो अगेन इसको देख के क्या बहुत ही अच्छे एस्पिरेशंस आ रहे हैं। I would say I am still neutral looking at the quarter results. अब बात करते हैं एनुअल रिपोर्ट्स की, सीधा जाते हैं एनुअल प्रॉफिट एंड लॉस में। अब यहां पे क्या चीजें मुझे खटकती हैं। सबसे पहला इंटरेस्ट, ठीक है, आपको दिख रहा है इंटरेस्ट। अगर आप देखोगे इनका इंटरेस्ट बर्डन में मार्च 2020 341, फिर 2021 403, फिर मार्च 2028 428, और इनके प्रॉफिट बिफोर टैक्स 396 पे था, इनका इंटरेस्ट बर्डन उस समय 341 था। फिर प्रॉफिट बिफोर टैक्स माइनस 850 करोड़ पे था और प्रॉफिट इंटरेस्ट बर्डन 403 था। एंड मार्च 2022 में प्रॉफिट था माइनस 258 एंड इनका इंटरेस्ट बर्डन क्या था ऑफ 428। अब फिगर्स मैं एकदम देख रहा हूं, मुझे प्रिंट आउट में क्लियरली दिख नहीं रहे हैं, बट द फैक्ट आपको इसमें एक चीज दिख रही है, इंटरेस्ट बर्डन बहुत ज्यादा है। इंटरेस्ट मतलब इन्होंने बहुत लोन ले रखा है और मेजॉरिटी ऑफ द कंपनीज, और ये मेरे, मेरे एनालिसिस तो यही है यार कि मेजरली कंपनी जो फेल होती है ना वो क्यों होती है, एक ही रीजन है, डेट। मेजर रीजन यही होता है कि भाई डेट बहुत ज्यादा है इसलिए कंपनी नहीं टिक पाई, फेल हो गई। तो किसी भी कंपनी में डेट ज्यादा होता है ना, मैं पर्सनली उसको बिल्कुल भी प्रेफर नहीं करता हूँ, because chance of that company going bad are extremely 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 high, जो इस सिचुएशन में है, which is not a positive sign. उसके बाद हम देखते हैं नेट प्रॉफिट। मार्च 2021 में नेट प्रॉफिट नेगेटिव में है, मार्च 2022 में भी नेट प्रॉफिट नेगेटिव में है। फिर ईपीएस अर्निंग पर शेयर देखते हैं कितना इन्वेस्टर कितना फायदा मिला है, ठीक है, ये भी नेगेटिव में है, ऑफ टू, ऑफ 2021 भी नेगेटिव में है, 2022 भी नेगेटिव में है। So definitely it is not a very happy sign. मतलब अभी तक जो मेरी रिसर्च है मिक्स्ड बैग है, मुझे सब पॉजिटिव नहीं दिख रहे हैं या सब नेगेटिव भी दिख रहे हैं, it is a mixed bag. अब और डिटेल में जाते हैं, कैश फ्लो स्टेटमेंट कंपनी का समझना बहुत जरूरी है। अब कैश फ्लो के ना तीन हिस्से होते हैं, operating, investing, financing. Thumb rule क्या है? Operating should be in plus, investing should be in minus, financing should be in minus. Cash flow चलता कैसे? अगर आपके पास पैसे आए तो प्लस, पैसे गए माइनस। ऑपरेटिंग, पैसे आ रहे हैं, इसका मतलब क्या है? जो बेसिक आप सामान बेच रहे हो, अगर आप समोसा बना रहे हो छह रुपए का, बेच रहे हो दस रुपए का, कितना मुनाफा चार रुपए, आपका ऑपरेटिंग हो जाएगा plus four, profit, good. Investing क्या है? एक बिजनेस ना भी अपने फ्यूचर इन दिस बिजनेस में इन्वेस्ट करता है। जैसे ताज होटल्स की इन्वेस्टमेंट क्या होगी, और सर्विसेज क्रिएट करना, बेटर क्वालिटी स्टाफ ट्रेनिंग करना, या एक और, अ, कंट्री पे होटल खोलना। सो जितना इन्वेस्टिंग ज्यादा हो उतना बेटर है। अब इन्वेस्टिंग ज्यादा होगा तो होगा क्या, पैसे तो जा रहे हैं, जा रहे हैं तो हो क्या जाएगा नेगेटिव। तो कैश फ्लो फ्रॉम इन्वेस्टिंग होना क्या चाहिए, नेगेटिव। थर्ड आती है फाइनेंसिंग। अगेन अगर आप फाइनेंसिंग मतलब लोन्स, बोरोइंग, आप पैसे ले रहे हो तो कैश फ्लो जाएगा प्लस, हमें प्लस चाहिए, हम क्या चाहते हैं आप पैसे वापस दो, तो नेगेटिव।
Operating should be in plus, investing should be in minus, financing should be in minus. ये आइडियलिस्टिक सिचुएशन है, ठीक है। आइए, अब मैं स्क्रीन पे ही हूं, आपको दिख रहा है इनका पूरा कैश फ्लो एक्टिविटी। ऑपरेटिंग देखेंगे plus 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 plus, March 2021 was minus, which is understandable Covid thing. अब अगेन प्लस, गुड। इन्वेस्टिंग, अब मैं लास्ट ईयर्स का देख रहा हूं, 2020 माइनस, 221 माइनस, 2022 वेरी माइनस, मतलब 1000 काफी, मतलब 90% से ज्यादा investment की गई है, जो एक बहुत पॉजिटिव साइन है फॉर द company. अब अगेन ना इसको थोड़ा प्लस करके और डिटेल में देखना बड़ा जरूरी है, ठीक है। अब आप देखेंगे इन्वेस्टमेंट्स परचेज्ड, तो उनकी मेजॉरिटी इन्वेस्टमेंट्स उन्होंने इन्वेस्टमेंट्स परचेज की हैं, so it is obviously good. अब एक और चीज यहाँ पे इन्वेस्टमेंट सोल्ड, ऑफकोर्स ये तो अच्छी चीज नहीं होती, तो उन्होंने बेचा भी है बट परचेज भी किया है, तो बैलेंस ही आ रहा है, और छोटी मोटी एंसिलरीज है उसके साथ, इट्स गुड, ठीक है। अब आते हैं कैश फ्लो फ्रॉम फाइनेंसिंग। अभी होना क्या चाहिए, माइनस प्लस में, मतलब हम लोन ले रहे हैं, हमें तो लोन वाली company नहीं चाहिए ना। अब देखिए इनके लास्ट 3 इयर्स 2020 माइनस था विच वाज गुड, अब प्लस, और अब तो काफी मेजरली प्लस हुआ है। और अब ये भी कॉन्टेम्पलेट बहुत ईजिली हो सकता है कि ज्यादा पैसे आए हैं इसलिए ही इनकी investment बहुत ज्यादा बढ़ गई है। सिंपल यार, सिंपल लॉजिक सोचो, उसको ज्यादा कॉम्प्लिकेट मत करो, ये क्या वो क्या रटने की कोशिश मत करो, एकदम सिंपल लॉजिक समझो, आप समझ जाओगे। बस सिंपल, बहुत सिंपल है, मैं बहुत ज्यादा बार सिंपल बोल चुका हूँ, चलो आ जाओ, ठीक है। अब फाइनेंसिंग एक्टिविटी देखते हैं तो आपको दिख जाएगी, ठीक है। रिपेमेंट ऑफ बोरोइंग्स हुई है इतनी, प्रोसीड्स फ्रॉम बोरोइंग्स हुई है इतनी। इन्होंने क्या किया है, प्रोसीड्स फ्रॉम शेयर्स, इन्होंने शेयर से इक्विटी से पैसा उठाया है, जो क्लियरली आपको ब्रेकडाउन में दिख जाएगा। ये बड़े बड़े शब्द दिख रहे हैं, कॉम्प्लिकेट कंफ्यूजन कोई जरूरत नहीं है। अगर ज्यादा कंफ्यूजन हो आई हाईली रिकमेंड मेरा कोर्स ज्वाइन करना, अदरवाइज लॉजिकली सोचो, हाथ पैर मारोगे आंसर आपको मिल जाएगा। अब आता है future outlook of the company. Future में क्या company प्रॉमिस कर रही है, क्या कोशिश कर रही है, ये कैसे पता चलेगा? सिंपल यार, सीईओ के इंटरव्यू देखो, रिपोर्ट्स पढ़ो, सिंपल गूगल सर्च में आपको सब मिल जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले जो सीईओ बोल रहे हैं, इनकी एक नई बिजनेस प्लान आई है जो है अवान स्ट्रैटेजी। हम्म, अब what is under Ahvaan strategy? ये पूरा अपना पोर्टफोलियो रिस्ट्रक्चर करेंगे, रिजीम में चेंजेस लाएंगे, विच दे आर सेइंग कि इनका एबिटा मार्जिन इससे मच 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 बेटर हो जाएगा, ठीक है, ये फोरकास्टेड है। हम्म, उसके बाद ये बोल रहे हैं बिकॉज रिमोट वर्किंग बहुत सारी हो गई है तो होम स्टेज का बहुत एडवांटेज हो रहा है, उस मार्केट को ये काफी टैप करना चाह रहे हैं। अब इसमें एक कंसर्न जो मेरा स्पेसिफिकली है इज राइजिंग इन्फ्लेशन। जब इन्फ्लेशन बढ़ती है ना, ऑब्वियसली यार लोग होटल्स के खर्चे कम करेंगे, हर चीज़ें खर्चे कम करेंगे, बजटिंग करेंगे, और उसमें सबसे पहले जो बजटिंग होती है ना वही होता है कि बाहर की लेजर एक्टिविटीज बंद करो, और ये लेजर एक्टिविटीज में आता है। ये है पूरी company का शेयर ग्राफ, आप देख रहे हो रिसेंटली ऊपर चढ़ा है और निफ्टी को तो फोड़ के आउट परफॉर्म किया है। तो दोस्त अब Conclusion क्या है, और मैं investment एंगल से बात कर रहा हूं। Investment का Conclusion दोस्त ये है, इज दैट स्टॉक मार्केट्स है क्या, investment है क्या, it's a game of probability. ये कोई भी नहीं बता सकता कि आज कल को हो सकता है शेयर डूब जाए, कल को हो सकता है शेयर ट्रिपल कर जाए, कोई नहीं बता सकता आपको। गेम ऑफ प्रोबेबिलिटी है। अब अगर आपने पूरी सेक्टर के बारे में पढ़ा, फंड फाइनेंशियल देखे, कैश फ्लो देखे, ईयरली देखे, क्वार्टरली देखे, ठीक है, फ्यूचर फोरकास्ट देखे। अब आप देखोगे ना, इसमें ना हाईली पॉजिटिव है कुछ, ना हाईली नेगेटिव है, इट्स अ मिक्स्ड बैग। तो अगर Stock Market प्रोबेबिलिटी का गेम है तो इसमें मेरा स्टैंड क्या रहेगा? Neutral. It's a mixed bag. और अगर आपको न्यूट्रल स्टैंड में गलत नहीं है, अब लोग बोलते हैं हर्ष यार फिर मुझे अच्छी कंपनी बताओ, अरे भाई खराब कंपनी भी तो देखना पहले स्टार्ट करोगे, तो अपनी कंपनी को भी ऐसे एनालाइज करो एंड उसकी प्रोबेबिलिटी सेट करो। प्रोबेबिलिटी से आपको क्या लग रहा है एज ऑफ नाउ, इसका प्रोबेबिलिटी ना एकदम न्यूट्रल में आता है। तो मैं तो रिकमेंड यही करूंगा, इस टाइम में अगर आप देख रहे हो ना तो उसको तब देखो जब ये शेयर ऊपर चढ़ने लग जाए और जो ज़्यादा प्रॉमिसिंग हो जाए, जिनकी नई स्ट्रैटेजी है वो एक्चुअली काम करने लग जाए एंड फाइनेंशियल रिपोर्ट्स वो दिखाने लग जाए, that is the time you should invest in. तो प्रॉमिस आपको याद है, अगर आपको मजा है ना कमेंट बॉक्स में आपको लगता है वाह हर्ष मजे आ गए, और ये तो चलो वीक था बड़ा, बोल रहा हर्ष मुझे वो बताओ जिसमें तुम बड़े पॉजिटिव हो, तुम्हें लग रहा है कि बिजनेस बड़ा अच्छा करेगा, तो ये वीडियो है और मल्टी बैगर जो मुझे लगता है होने की बहुत ज्यादा प्रोबेबिलिटी है of Hariom pipe industries. I am sure you gonna watch it. Bye bye.